हेलो एवरीवन, मैं विकास कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल एडोमेनिया पे। तो आज की इस वीडियो में हम लोग एक काफ़ी अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करने वाले हैं जो कि NCR की तरफ से रिलीज़ किया गया। तो इस वीडियो में हम लोग क्या कवर करने वाले हैं, इसमें हम लोग जानेंगे कि जॉब रोल क्या है, क्या जॉब पोजीशन है, कैसे आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, कौन-कौन से स्किल सेट रिक्वायर्ड है, बैच यहाँ पे कौन से एलिजिबल है, इन सभी चीज़ों को आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आप मिस ना करो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर का वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले यदि आप लोग जॉब अपडेट से रिलेटेड वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो तो, और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसके बारे में पता चले। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं जॉब नोटिफिकेशन के बारे में। जॉब नोटिफिकेशन NCR की तरफ से आया हुआ है जो कि कस्टम इंजीनियर पोस्ट के लिए, मीन्स आपका जो डेजिग्नेशन होगा या फिर जो आपका रोल होगा वो कस्टम इंजीनियर के लिए होगा, जैसा आप लोगों को आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। इसके अलावा यदि हम लोग जॉब लोकेशन की बात करें तो वो अभी वर्चुअल होगा, इसके बाद वो इंडिया में कहीं भी दिया जा सकता है आपका जॉब लोकेशन, बट अभी ये वर्चुअल होगा तो अभी आप लोगों को वर्क फ्रॉम होम का ही मौका मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पे यदि हम लोग कुछ डिटेल्स की बात करें और साथ ही साथ सबसे पहले हम लोग क्वालिफिकेशंस की बात करते हैं तो यहाँ पे टेक्निकल ग्रेजुएट यहाँ पे एलिजिबल है, हाई स्कूल डिप्लोमा और इक्विवेलेंट मीन्स आपने ट्वेल्थ कर रखा है, हाई स्कूल कर रखा है, और फॉर्मल वोकेशनल और टेक्निकल सर्टिफिकेट है, यानी कि आपने अपना कोई बैचलर डिग्री या फिर B.E/B.Tech अगर आपने कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हो। यहाँ पे कुछ एसोसिएट डिग्री जैसे बीटेक के साथ यदि आपने एमटेक कर रखा है तो यहाँ पे ये प्रीफर कहा गया है, बट ये ज़रूरी नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ ए प्लस और N plus certificate, I don't know about this, तो मैं इसके बारे में ज़्यादा नहीं कहूँगा, बट ये प्रीफर्ड में तो ये चलेगा, अगर आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, बट आपके पास एक टेक्निकल डिग्री होना चाहिए और आपने ट्वेल्थ या फिर डिप्लोमा कर रखा है तो आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हो। यहाँ पे experience zero to two year of related experience कहा गया है, तो यदि आप Fresher हो, Final Year के कैंडिडेट हो, आपके पास दो ईयर का एक्सपीरियंस है तो भी आप लोग यहाँ पे एलिजिबल हो, आप लोग आसानी से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा हम लोग कुछ और डिटेल की बात करते हैं। की एरिया ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी की यदि हम लोग बात करें तो आप लोग यहाँ पे आके बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पे दिए गए हैं, एटलीस्ट आप लोग इसे गो थ्रू कर देना, एटलीस्ट आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या आपके की रिस्पॉन्सिबिलिटी होने चाहिए। इसके अलावा develops and applies knowledge of security procedure, service level agreement requirement, escalation procedure, tools and process for completing machine repairs, organize and plan time efficiently. तो इन सभी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो ये सभी कुछ बेसिक डिटेल है इसके बारे में, और यदि आपको जानना है तो आप लोग इस पोर्टल में आके इसके बारे में पढ़ सकते हो, या फिर आप लोग NCR के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके भी आप लोग अच्छे से इसके बारे में जान सकते हो। पोस्ट तीन दिन पहले ही अपलोड किया गया है तो आप लोगों को ये आज मिल जाएगा, आज नहीं, अभी मैं पाँच को शूट कर रहा हूँ, ये आपको छः तारीख को मिल जाएगा, सिक्स ऑफ अगस्त को ये वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। तो आप लोग इसके लिए काफ़ी अच्छे से अप्लाई कर सकते हो। ये वर्क डे जो कि एक थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर कह लो, उसके थ्रू ये रिक्रूटमेंट ड्राइव करवाया जा रहा है, तो इससे आप लोगों को ज़्यादा सहायता होगी इसके बारे में सेलेक्ट करने में, ठीक है। तो ये सभी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। अब यदि हम लोग सैलरी की बात करते हैं तो सैलरी यहाँ पे आम, कुछ भी मेंशन नहीं किया गया है, लेकिन इसके जाने के लिए हम लोग गूगल करते हैं, देखते हैं क्या ये सैलरी बताता है। तो हम लोग देख लेते हैं, सैलरी काफ़ी सही होना चाहिए, तो एक बार बट हम लोग इसे कंफर्म कर लेते हैं ताकि आप लोगों को एक बेसिक आइडिया लग जाए कि क्या सैलरी यहाँ पे आपका हो सकता है। तो सैलरी आपका अप्रॉक्स फोर लाख पर एनम होने वाला, जो कि स्टार्टिंग सैलरी होगा, और ये काफ़ी सिक्स लाख सेवन लाख तक भी जाता है। तो ये Customer engineer का होगा, तो जॉब रोल्स जो भी होंगे वो आपको बताए जाएंगे जब आप लोग सेलेक्ट होगे, और इसके बारे में डिटेल आप लोग यहाँ पे आके इसके बारे में पढ़ सकते हो। जॉब रोल पता चल गया, जॉब लोकेशन पता चल गया, सीटीसी पता चल गया, बेसिक क्वालिफिकेशन पता चल गया, एक्सपीरियंस पता चल गया। तो ऑलमोस्ट हर एक चीज़ों को हम लोगों ने यहाँ पे कवर कर लिया है। तो यदि आज का वीडियो आप लोगों को इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले यदि आप लोग इस तरह की वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो तो, और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करें अगर आपको लगता है कि आपका कोई फ्रेंड यहाँ पे एलिजिबल है। इसके साथ ही साथ सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें एंड मिलते हैं एक ऐसे ही जॉब अपॉर्चुनिटी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखें and keep watching Edumania and lastly thanks for watching.